सत्ता में आज सबसे पहले हम आपको एक ऐसी फिल्म दिखाने जा रहे हैं जो मध्यप्रदेश के सियासी बॉक्स आफिस पर रिलीज हुई है इस फिल्म में चुनावी अदाकार के एक ऐसा सीन है जिसके सामने बड़े बड़े अभीनेता भी फेल हो जाएंगे इस फिल्म में पुलिस की ऐसी सस्ती ओवर एक्टिंग है जिसे देखने के बाद आप भी कहेंगे कि इस ओवर एक्टिंग के तो पैसे काटने चाहिए इसमें विवस्था की भी चुनावी अदाकारी है जिसमें लोगों की भावनाओं और समवेदनाओं के साथ बहुत महीन तरीके से खेला गया और इस सब की टाइमिंग है चुनाव से चार महीने पहले नोट कीजेगा टाइमिंग की एहमियत सिर्फ क्रिकेट या दूसरे खेल में नहीं होती है सियासत में भी टाइमिंग के बहुत गहरे माइने हैं इसलिए मध्यप्रदेश से रिलीज हुई इस फिल्म के भी माइने समझने बेहत जरूरी है आज मध्यप्रदेश के मुख्यमंती शिवरास सिंग चौहान ने सीधी में हुए मूतरकांट के पीडित से मुलाकात की लेकिन आप इसे मुलाकात नहीं बलकि शिवरास सिंग का सुदामा वाला डेमेज कंट्रोल कह सकते हैं क्योंकि इस दौरान सीधी मुख्यम शिवरास सिंग चौहान ने मूतरकांट के पीडित को ना सिर्फ सुदामा कहकर बुलाया बलकि उसके पैर भी धोए क्या आपने कैमरे के सामने पैर धोकर किसी को वोट जटकते हुए देखा है उधारन सामने वीडियो वाली इस चरण वंदना के पीछे असल में वोट वंदना भी है परिस्थितियां ऐसी है कि इस सुदामा के चरणों में सत्ता की शक्ती है इसलिए शिवरासिंग पैर धो धोकर मूतर कांट के दाग मिटा रहे है राजीती की दुनिया में ये वीडियो चर्चा का विशे बना हुआ है यहां हमें एक पीडित को सम्मान देने पर सवाल नहीं उठा रहे है पीडित के घाव पर मरहम लगाना चाहिए उसे हर हाल में सम्मान मिलना भी चाहिए और इंसाफ भी मिलना चाहिए लेकिन आज मद्रप्रदेश में जो कुछ हुआ उसे सच्ची सम्वेदनाओं के पैमाने से ज्यादा सियासी अदाकारी के पैमाने पर परखा जा रहा है ये सवाल उठ रहे हैं कि कैमरे वाली सम्वेदना पर आदाकारी का लेबल क्यों न लगाया जाए वैसे अभी तक ऐसा कोई यंत्र या गैजिट नहीं आया है जो असली सम्वेदनाओं और एक्टिंग में फर्क कर सके इसकी पहचान देश, काल, परिस्तिती और कॉमन सेंस के हिसाब से ही होती है हमारे न्यूज मित्रों को वीडियो को ध्यान से देख कर अपनी राय आसानी से बनानी चाहिए अब हूँ बना सकते हैं इसके लिए हम आपको जल्दी से एक वीडियो राउंड अप दिखाते हैं जहां ये सारा एक्शन लाइट और कैमरे के सामने हुआ आज मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान पहले पेड़ित आदिवासी शक्स को उसका हाथ पकड़ कर अपने आवास में लाते दिखाई दिये पेड़ित को कुर्सी पर बैठाते हैं और खुद नीचे बैठ कर उसके पैर्द होने लगते हैं इसे आप शिवराज का कृष्ण सुदामा वाला वीडियो मॉडल भी कह सकते हैं इसके बाद पेड़ित को सम्मान के साथ सोफे पर बैठाया जाता है उसके माथे पर टीका लगाया जाता है माला पहनाई जाती है शौल उड़ाया जाता है और फिर खुद मुख्यमंत्री उसके साथ बैठ कर खाना भी खाते हैं और सीधी में आरोपी प्रवेश शुकला ने इस आदिवासी शक्स को अपमानित करने वाला जो मूत्र कांड किया था उसके लिए माफी भी मांगते हैं अब इन तस्वीरों को सियासी पहमाने पर तॉलने वाले इस चुनावी एक्टिंग का नाम दे रहे हैं जो लोग हैं वो इसका नाम दे रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले हम आपको कुछ सेकंड की एक रील दिखाते हैं इसके बाद बात एक्टिंग की नहीं बलकि पुलिस की ओवर एक्टिंग की भी होगा आप बात दिखा और मैं अंतरात्मा से मानता हूं कि गरीब ही हमारे लिए उज्य है और उसका अपमान मतलब हम सबका अपमान है कि गर्टना ने मुझे बहुती है तुमदेरे लेते सुलामा है लिए तुमदेरे लेते सुलामा हूं गरीब ही बदुआ का मुए मैं कोई भगवान कृष्ण जैसा नहीं हूँ लेकिन मुझे लगा कि मेरा भाई आया है तो मैं प्रेम से उसको गले लगाऊं और उसको सम्मान बैने की कोसुस कर, यही भाव मेरे में लेकिन जिसने अन्याई किया उसको कड़ी सजा और जिसके साथ अन्याई हुआ उसको कलेजे से लगा के उसकी पीड़ा भी कम करने की कौसिस, मैं प्रुदेश बासियों से भी अपील करना चाहता हूँ तो अब शिवराज सिंग चोहान ने कैमरे के सामने पीड़ित का जो सम्मान किया, उसे समवेदन शील चरण वंदना नहीं बलकि सोची समझी वोट वंदना भी कहा जा रहा है लोग ऐसा कह रहे हैं, आरोप लगा जा रहे हैं कि सुदामा को सिर्फ राजितिक शोपीज बना कर सत्ता वाली स्वार्थ सिद्धी हो रही है बीएस्पी सुप्रिमो मायावती ने कहा कि कैमरे के घेरे में पैरधोना, सरकारी पश्चताप कम और नाटक बाजी और चुनावी स्वार्थ की राजनीती ज्यादा है कॉंग्रिस नेता तो ये भी आरूप लगा रहे हैं कि पीडित को अगवा करके सीम आवास लाए गया था और ये सब कुछ पैरधोकर वोट बटोरने वाला एक स्टन्ट है इस पर भी कुछ सेकिंड की रिउल देख लीज़ा कॉंग्रिस का खहना है कि दश्मत रावत को अगवा किया गया इसे कॉंग्रिस का नहीं बल्कि दश्मत की फत्री भी लगातार दो दिन से गुहार लगाती गई क्योंकि वो भी पुलिस से विजेपी के विदाय के दार शुकला से पूथ रही थी कि उसके पंदी का हाई सिंग्चोहान ने उसकी पत्नी से फोन पर बाचित की और कहा कि आपका घर बनवा देंगे आपको आर्थिक सहायता देंगे पत्नी ने कहा कि उससे घर और पैसा नहीं बल्कि उसका पती उसका आदमी चाहिए प्रण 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 आदमी आमा हमरे तो जा रहे हैं वह भी इनको बेज रहा हूं मैं अगवा करके बोपाल लाया गया और जिसकी जानकर इसकी प्रण प्रण प्रविवार को नहीं है कि प्रसाश्चनिक लोग उसको जीब में डालकर भुपाल लेकर आते हैं बिना प्रविवार के जानकारी कि उनकी पत्री महां पर गोहार लगा रही है मीडिया से कह रही गए कि मेरे मेरा बटब की पती का अपरन हो गया करें वह परलोबन दे रहे ह यह सब recorded है, यह सब नाटक नौटक की, अपना पाप साफ करने के लिए तो शिवराज सिंग चोहान के बाद, अब बात उनकी, पुलिस की, जो ना सिर्फ law and order को कंट्रोल करने में कमजोर है, बलकि अभिने में भी बहुत जादा कमजोर है। मद्यपिदेश से जो फिल्म रिलीज हुई, उसमें पुलिस की ओर से भी ओवर एक्टिंग वाले सीन भर भर कर डाले गए। इसे समझाने के लिए सबसे पहले हम आपको वो वीडियो दिखाते हैं, जब पुलिस मेडिकल जांच के लिए प्रवेश शुकला को लेकर गई थी। पुलिस ताओ दिखाते हुए, आरोपी प्रवेश शुकला को लेकर थाने से निकली। एक पुलिस वाले ने उसका कॉलर पकड़ रखा था, जबकि बाकी पुलिस वाले पूरी कोशिश में लगे थे कि उनका एक भी फ्रेम कैमरे से मिस्स ना होने पाए। कैमरा देखते ही, एक पुलिस वाला बार बार आरोपी की पीट पर ऐसे हाथ मानने लगा, जैसे कोई तांगे वाला अपने घोड़े को हाकता है। तब ही कैमरा कॉंशियस एक पुलिस वाले को ये लगा कि कहीं उसका किरदार इस पूरे नाटक से बहांड़ा निकल जाए। ये ध्यान आते ही, वो तेजी से आरोपी की और लबका और उसका हाथ पकड़ लिया। एक पुलिस वाला पूरे वीडियो के दारान इस बात की कोशिश में लगा रहा कि वो भी अपने साथियों के साथ एक्शन ऑन कैमरा वाली इस पतियोगता में पीछे ना रह जाए। लेकिन अफसोस की बात ये है कि वो आखिर तक आरोपी के साथ अपनी फोटो सेशन नहीं करवा पाया। इस दोरान पुलिस वाले तिरची निगाहों से ये देखते रहे कि कैमरा आउन है या नहीं। उनके ओवर एक्टिंग वाला ये शॉट ओके है या नहीं। लेकिन हम इसे ओवर एक्टिंग क्यों कह रहे हैं इसके लिए हम आपको दो दिन पहले चार जुलाई का वो वीडियो भी दिखाते हैं जब प्रवेश शुकला को पकड़ने के बाद पुलिस उसे थाने लेकर पहुँची थी। तब पुलिस ने प्रवेश शुकला को हाथ तक नहीं लगाया था और आरोपी इतनी अकड़ के साथ जा रहा था जैसे उसके सिर पर सत्ता का नशा चड़ा हो और उसे ये लग रहा हो कि पुलिस और कानून भी उसका कुछ नहीं बिगार पाएंगे। इन तस्वीरों के वाइरल होने के बाद पुलिस पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं जिसके बाद डैमेज कंट्रोल के लिए पुलिस ने लाइट, कैमरा और एक्शन के साथ पूरा सीन शूट किया लेकिन उसकी सस्ती क्वालिटी वाला अभी ने पकड़ा गया। मंद्रप्रदेश में नेता जी की चुनावी अदाकारी ही नहीं, पुलिस की ओवर एक्टिंग ही नहीं, बलकि सिस्टम और विवस्था पर भी प्रशन चिन है। जिसमें बहुत शिंगारिया निकल रही है, उचा जा रहा है क्या मूत्रकान के इस मामले में वाकई NSA लगाया जाना चाहिए। कुछ लोगों का तर्क है कि आरोपी प्रवेश शुकला पर NSA की कारवाई जायज नहीं है। इसी आधार पर कई लोगों ने इसे बड़ा मुद्दा बनाने की भी कोशिश की। लेकिन इसमें एक वर्क का दूसरा तर्क भी है जो NSA के दाइरे से जुड़ा हुआ है। उसे समझाने के लिए हम आपको NSA पर सत्ता की एक कुझी रिखाते हैं जिसे देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि NSA है क्या और ये कब और किस पर लगाया जाता है। समाने भाशा में ऐसे समझे कि एनसे उन लोगों पर लगाया जाता है जिन से किसी भी तरीके से देश की सुरक्षा के ले खत्रा महसूस हो अगर सरकार को लगता है कि कोई व्यक्ति कानून व्यवस्ता को सुचारूरूप से चलाने में उसके सामने बाधा खड़ी कर रहा है तो उस पर एनसे लगा कर उसे तुरंथ हिरासत में ले लिया जाता है ये राश्ट्य सुरक्षा कानून 1980 में इंद्रा गांधी की सरकार के दौरान बना था जो केंद्र और राज्य को संदिक्ध व्यक्ति को हिरासत में लेने की शक्ति देता है इसलिए सवाल पूछा जा रहा है कि मध्यप्रदेश पुलिस और सरकार को कैसे लगा कि प्रवेश शुक्ला से राश्ट्य सुरक्षा को खत्रा है हाला कि इसके जवाब में सरकार कानून विवस्था को खत्रे वाला तर्क दे सकती है क्योंकि इस मामले में जातिय संघश वाला एंगल भी है और उसी अधार पर वोट वाली चरण वंदना भी हुई है इस मामले में शिवराज सरकार के एक और इंसाफ पर सवाल उठाये जा रहे हैं और वो है बुल्डोजर वाला इंसाफ मंगलवार को आरोपी प्रवेख शुकला पर NSA लगाने के बाद बुधवार को शिवराज का बुल्डोजर आरोपी प्रवेख शुकला के घर पहुच गया और उसे मिक्टी में मिला दिया गया लेकिन इस एक्षन पर भी वेचारिक विमर्ष में दो गुट है एक वो जो बुल्डोजर की कारवाई को जायस बता रहा है लेकिन दूसरे वो लोग हैं जिनका कहना है कि ये बुल्डोजर सिर्फ घर पर नहीं चला बलकि एक पूरे परिवार और उनके भविश्य पर चला है आखिर एक बेटे के कुकर्मो की कीमत उसका पूरा परिवार क्यों चुका है कुछ ऐसे सवालों के जरिये शिवरास सिंग चोहान के बुल्डोजर वाले एक्शन पर सवाल पूछे जा रहे है सोशल मीडिया पर लोगों में इस बात को लेकर बहुत गुस्सा है प्रवेश का परिवाद भी पूछ रहा है कि आखिर उनके भविश्य को सरकार ने बुल्डोजर से क्यों कुछल दिया हम थारा है हम अगर यसा कित किया है तो फासी हों जी जी लेकिन हम कुछ परिवार नहीं बोस हैं तो फंपरिवार थिया जाए लिए नहीं मारा जाए इस जोटो पता भिए जाए कोने के ने बुछ थारी ने उन्सा पंदार एस अजने प्रसावान के नियु भुटा करना पड़ जाए भल भी नी थासाद मेरे बपा का खाट आपको याद होगा इस खबर की शुरुआत में हमने एक शब्द का इस्तिमाल किया था वो है टाइमिंग इसलिए मध्यप्रदेश में मामा के सुदामा वाले डैमेज कंट्रोल की टाइमिंग को लेकर भी आज कई सवाल पूछे जा रहे हैं कि ये सब कुछ चुनाओं से करीब चार महीने पहले हुआ है अब हम आपको इस सवाल की बज़े भी बताते हैं दरसल जिस पीडिश शक्स के साथ आरोपी प्रवेशवर्मा ने घ्रित अपरात किया वो आदिवासी समुदाय से है 2011 की जनगर्णा के मुताबिक मध्यप्रदेश के आबादी 7 करोड 26 लाग से जादा है और इसमें करीब डेड़ करोड आबादी इसी आदिवासी समुदाय से आती है मध्यप्रदेश में विधानसभा सीट 230 है और इन सीटों पर जीत हार का बड़ा फेक्टर मध्यप्रदेश के करीब 21 फीजदी आदिवासी वोटर है मध्यप्रदेश में अनुसूचित जनजाती के लिए 47 विधानसभा सीट रिजर्व हैं जबकि आसपास की भी कई सीटों पर आदिवासी वोटर असर डालते हैं साल 2018 में बीजेपी को इन 47 सीटों में सिर्फ 15 सीटों पर ही जीत मिली थी जबकि कॉंग्रेस 31 आदिवासी सीट जीतने में काम्याब हो गई थी यानि पिछले विधानसभा चुनाओं के नतीजे ये बताते हैं कि आदिवासी समुदाय का एक मुष्ट समर्थन बीजेपी को नहीं है इसलिए आरोप लगाया जा रहा है कि शिवरास सिंग चौहान ने मूत्र कांट के आरोपी के साथ सुदामा वाला जो मॉडल अपनाया वो चुनावी अदाकारी अब इस पर नजरिया नाए मुख्यमंत्रि शिवरास सिंग चौहान को लग रहा है कि आज के उनके चुनावी अदाकारी वाले वीडियो देखने के बाद मध्यप्रदेश में करीब डेड़ करोड की आदिवासी जनसंख्या मामा के लिए मोम की तरह पिगल जाएगी और फिर चार महीने के बाद बीजेपी के लिए वोटो वाला मौनसून आएगा भर भर के वोट बरसेंगे हाला कि शिवरास सिंग चौहान के लिए ये सोचना उनका अधिकार भी है क्योंकि वो एक नेता है उनका काम राजनीती करना है मौझूदा वक्त में कई राजनीतिक विशलेशक भी ये मानते हैं कि आज की राजनीती में थोड़ी थोड़ी एक्टिंग जरूरी होती है एक और जरूरी बात ये कि किसी अपराधी का घर गिराये जाना जायज नहीं है क्योंकि किसी एक शक्स की सजा उसके पूरे परिवार को देना कभी इंसाफ नहीं कहा जा सकता है ये समझना होगा कि बुल्डोजर कोई न्यायधीश नहीं है किसी आरोपी या अपराधी का मकान गिराने से हो सकता है थोड़ी देर के लिए कुछ लोगों में इंस्टन्ट इंसाफ की फिलिंग आ जाती हो लेकिन सच ये है कि वो इंसाफ नहीं बलकि बदला है और इंसाफ और बदले में बहुत फर्क होता है